हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आइए आज हम आपको बताते हैं Nios की कुछ ऐसी बातें जिसमें आप अपने बारे में सब कुछ जान सकते हैं। देखिए, होता क्या है कि Nios में जब Registration करते हैं तो आपको कुछ भी पता नहीं चलता है। आपका स्टडी सेंटर कहाँ है, स्टडी सेंटर का कोड क्या है, आपका एनरोलमेंट नंबर आया है नहीं आया है, या कोई नोटिफिकेशन जो Nios ने आपको दिया है, या क्या कुछ अपडेट अब चल रहा है। तो सिंपली देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, गूगल पे सर्च करना है Nios। जैसे Nios गूगल पे सर्च करेंगे तो इस तरह से इतने ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ ये जो आपको दिख रहा है स्टूडेंट लॉगिन, यहाँ पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। अब देखिए, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद देखते हैं कि यहाँ पर क्या सीन आता है। देखिए, जनरली जब आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपका यहाँ लिखा रहेगा रेफरेंस नंबर, यहाँ और करके लिखा रहेगा इनरोलमेंट नंबर, और नीचे रहेगा एक और कि आप लॉगिन अपने डेट ऑफ बर्थ से भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ऐसा है कि अभी रेफरेंस नंबर ही मिला है तो आप यहाँ रेफरेंस नंबर डाल दीजिए और पासवर्ड डालिए। अगर आपको पासवर्ड नहीं मालूम है, है ना, कि भाई पासवर्ड हम भूल चुके हैं, तो नीचे जो ऑप्शन आएगा ना लॉगिन वाया इनरोलमेंट नंबर से, वो क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको इनरोलमेंट नंबर या रेफरेंस नंबर दे दीजिए और नीचे डेट ऑफ बर्थ से भी आप लॉगिन कर सकते हैं। बहुत बच्चे यहाँ कंफ्यूज होते हैं, कोई कंफ्यूज नहीं होना, बहुत ही सिंपल है। इतना आप लोग डिजिटली हैं तो इनमें आप पीछे क्यों रहेंगे। तो आपके सामने मैं देखिए स्टूडेंट लॉगिन करता हूँ, मैंने ऑलरेडी एक स्टूडेंट का लॉगिन कर रखा है यहाँ पे। तो अब ये पेज आपका ओपन हो चुका है। इस पेज में क्या-क्या चीज़ें हैं एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, ये आपका टोल फ्री नंबर दिया गया है, यानी कि आप चाहें तो यहाँ से जो है आप कांटेक्ट कर सकते हैं Nios में। इसके अलावा यहाँ देखिए प्रोजेक्ट लिखा है, एग्जाम एंड रिजल्ट्स हो गया है ना, स्टूडेंट सेक्शन हो गया, स्टडी सेंटर हो गया, इंपॉर्टेंट लिंक्स हो गया, रिपोर्ट्स हो गया। आपको इनमें से कुछ में कुछ नहीं करना है यहाँ पर, यहाँ यहाँ आपका कोई काम नहीं है यहाँ पर, ठीक है। जो इन्फॉर्मेशन लेना है आपको सीधा क्या करना है, देखिए इस टोल फ्री नंबर के नीचे ही आपका नाम मेंशन होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, केवल क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे आपको, एक डैशबोर्ड का मिलेगा, एक चेंज पासवर्ड का मिलेगा, एक आपका लॉग आउट का मिलेगा। लॉग आउट आपको तब करना है जब आप किसी डिवाइस से भाई आपने लॉगिन कर दिया है लेकिन अब ऐसा है कि वहाँ से बैक हो रहे हैं, तो लॉग आउट करके ही पीछे हटेंगे, ज़्यादा अच्छा रहेगा। चेंज पासवर्ड तब करना है जब आपको लगे कि आपका पासवर्ड याद नहीं है, वैसे डेट ऑफ बर्थ से ही लॉगिन हो जाता है। तो हम आ जाते हैं इनके डैशबोर्ड पे। जैसे डैशबोर्ड हमने क्लिक किया तो डैशबोर्ड क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर सीन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। जिसमें देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपका रेफरेंस नंबर दिया गया है कि ये आपका रेफरेंस नंबर है। यहाँ पर आपका देखिए इनरोलमेंट नंबर है। अब होता क्या है कि इनरोलमेंट नंबर जो आपका है ना, ठीक है, जो आपका इनरोलमेंट नंबर होता है वो आपको कई बार लेट आता है, इसलिए आपको घबराना या डरना नहीं है। और ये आपका रेफरेंस नंबर है। यहीं पर आपको लिखा हुआ है माई डिटेल, तो माई डिटेल पे क्लिक करेंगे तो आपका डिटेल आ जाएगा। जैसे हमने डिटेल क्लिक किया तो देखिए स्ट्रीम वन ब्लॉक वन यानी कि अप्रैल एग्जाम है, ये आपका रेफरेंस नंबर हो गया है ना।
इसके अलावा आपका इनरोलमेंट नंबर हो गया, स्टडी सेंटर का क्या नाम है, कोड के साथ दिया हुआ है, एड्रेस क्या है, है ना, यहाँ पर फ़ोन नंबर वहाँ का दिया है, देखिए ईमेल आईडी भी वहाँ का दिया है, स्टडी मटेरियल ट्रैकिंग आईडी भी दिया है यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपके सामने आ जाती है, जो भी आप यहाँ पर देख रहे हैं, सामने आपको मिल रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पर क्या है कि देखिए जब आप यहाँ पर नोटिफिकेशन बताते हैं, देखिए यहाँ कोने में एक नोटिफिकेशन का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पे। अब इस नोटिफिकेशन को जब हम क्लिक करेंगे तो देखिए एक तो पहले ही शो कर देगा वन टू थ्री कितने नोटिफिकेशन अभी तक आपने रिस्पॉन्स नहीं किया है। तो जैसे हमने इसको क्लिक किया तो जैसे यहाँ पर हम देखते हैं व्यू ऑल पे, तो लिखा है कि जैसे इनका ADMISSION जो है वेरीफाई हो चुका है, तो ऐसा कुछ आया था इनका कि भाई आपका ADMISSION वेरीफाई हो गया है। तो आप इसको बैक कर सकते हैं। बैक किया तो हम बहुत पीछे आ गए, फिर से हमें यहाँ पर डैशबोर्ड पे जाना पड़ेगा और यहाँ पर हम फिर से अपने डैशबोर्ड पे आ जाते हैं यहाँ पे। उसके बाद देखिए इस तरीके की चीज़ें आपको दिखती है। क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर हम देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ पर देखिए इस वाले सेक्शन में देखेंगे तो लिखा है informative videos about admission, fee, TMA, PCP, TOC exam result. तो खैर इनका कोई ज़रूरत आपको नहीं है, ये जानकारी तो हम भी आपको दे देते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है अगर आप आते हैं एप्लीकेशन स्टेटस में तो आप अपना फॉर्म देख सकते हैं और उससे पहले ही देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका ADMISSION कंफर्म हो चुका है, है ना, वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ लिखा हुआ है, ऐसा लिखा रहेगा, पेंडिंग तो पेंडिंग दिखाएगा, अंडर वेरिफिकेशन तो अंडर वेरिफिकेशन दिखाएगा। ये होता है रिव्यू फॉर्म, जिसको हम क्लिक नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम क्लिक करेंगे तो फिर पूरा डिटेल आ जाएगा उस स्टूडेंट का। तो ये आप अपना रिव्यू फॉर्म खुद देखिएगा, उसमें पूरा डिटेल आपका आ जाएगा जो भी आपका रहेगा। इसके अलावा यहाँ पेमेंट स्टेटस है, पेमेंट स्टेटस में आपकी पूरी पेमेंट मिलेगी, कब कब क्या पेमेंट किया है। पेमेंट हिस्ट्री यहाँ क्लिक करेंगे, मैं अभी बताऊँगा पेमेंट हिस्ट्री में क्या क्या आपने किया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर लिखा है माई डॉक्यूमेंट। तो भाई माई डॉक्यूमेंट की जब हम बात करते हैं तो माई डॉक्यूमेंट में आपको वो सारे डॉक्यूमेंट मिलेंगे जो आपने अपलोड किया, वो भी हम क्लिक यहाँ नहीं कर सकते हैं, आप खुद कीजिएगा। प्रिंट करना होगा आईडी कार्ड, वो भी हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये प्राइवेसी होती है। यहाँ से आप अपना प्रिंट कर सकते हैं, आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये हम आपको करके दिखाएंगे कि ये देखिए न्यू न्यू करके दिखा रहा है, जिसमें लिखा है पे पब्लिक एग्जाम फी अप्रैल मई 2024 और अप्लाई फॉर टीएमए। ये दो चीज़ें यहाँ पर दी गई है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर जो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है, वहाँ पर हम कुछ चीज़ें हम आपको हमने बोला था हम करके दिखाएंगे। जैसे कि हम पेमेंट हिस्ट्री पे आते हैं तो देखिए ये पूरा पूरा पेमेंट हिस्ट्री आ जाता है कि किस डेट में आपने कितना पैसा दिया है। अगर पेमेंट पेड होगा तो ग्रीन में दिखाएगा, बाकी वो फील्ड में दिखाएगा, ठीक है। चलिए बैक हो जाते हैं हम लोग। तो पेमेंट हिस्ट्री भी हमने आपको बता दिया यहाँ पे। इसके अलावा जो है डॉक्यूमेंट में हम नहीं जा सकते हैं, प्रिंट आईडी कार्ड में नहीं जा सकते हैं। यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं कि कैसे जो है एग्जाम फीस सबमिट होता है, ठीक है। तो भाई यहाँ पर ये चीज़ें लिखा है कि ये आ, इनका नाम है और ये मदर नेम है, ये पासिंग ईयर है और ये इस तरह की चीज़ें यहाँ पर हमने आपको दिखाया है। यहाँ पर चलिए आपको तो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा है कि देखिए आपको जिन सब्जेक्ट का एग्जाम देना है, जैसे मान के चलिए यहाँ इनके छः सब्जेक्ट हैं, डाटा एंट्री है, इंग्लिश है, हिंदी है, होम साइंस है, पेंटिंग है, पॉलिटिकल साइंस है। अब देखिए कई बार ऐसा होता है कि हम चाहते हैं कि हम दो सब्जेक्ट का एग्जाम दें या एक सब्जेक्ट का एग्जाम दें, कई बार लगता है पूरा ही दे देते हैं। तो अगर पूरा देना है तो सबको क्लिक करना होगा, ऐसे करके सबको ऐसे क्लिक कर देंगे ना, ऐसे करके तो सारा हो जाएगा। अगर हमें कम देना है तो हम कम क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर हम एक हटा देते हैं, ये भी हटा देते हैं, हिंदी भी हटा देते हैं, खाली तीन का हमें देना है। हम इसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर आ गया कि अगर सबमिट करते हैं तो यहाँ पर आपको आ गया कि एग्जाम फी नौ सौ नब्बे रुपया, पचास रुपया ऑनलाइन प्रोसेसिंग फ़ी लगेगा, टोटल एक हज़ार चालीस देना है। यहाँ से पेमेंट आप कर सकते हैं। कई लोग पेमेंट में कंफ्यूज होते हैं, तो देखिए आपको इन्फॉर्मेशन हो, नॉलेज हो, तभी आप आगे बढ़े, अदरवाइज हम हमारी टीम से करवा सकते हैं। हम वापस आ जाते हैं आपको लेकर यहाँ पे, और जब वापस आते हैं तो और क्या-क्या चीज़ें यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। तो देखिए यहाँ पर एक सेक्शन मिलता है ऑन डिमांड एग्जाम रिजल्ट का, ठीक है ना। आप अगर यहाँ आपको अलाउ करेगा तो आप एग्जाम फीस सबमिट करने से पहले आप सीट अपना रीबुक कर सकते हैं, यानी कि पब्लिक एग्जाम से पहले ऑन डिमांड एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा रिजल्ट्स में आएंगे तो जब आपका रिजल्ट आएगा तो दे सकते हैं public exam result, on demand result. इसके अलावा लिखा है ट्रैक मार्कशीट। अब ट्रैक मार्कशीट पे यहाँ पर हम जाएंगे तो क्या इनके मार्कशीट का ट्रैकिंग है वो आपको यहाँ पर दिखाएगा कि कहाँ तक पहुँचा है, क्या कुछ ट्रैक मार्कशीट का है। तो देख लेते हैं एक बार वो पेज अलाउ करता है या क्या जानकारी देता है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से आपको जब मार्कशीट आता है तो ईमेल पे नंबर आता है, उसका एक नंबर होता है, वो नंबर यहाँ डालना होता है, फिर सर्च करना होता है, तो आपको पता चल जाता है कि आपका मार्कशीट कहाँ पर है, क्योंकि बाई पोस्ट ही आता है यहाँ पे। खैर एनीवे, इसके अलावा देखिए ये नोडल सेंटर है, यह ई सर्विस में आप अप्लाई कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो भी अप्लाई करना चाहते हैं, कुछ कुछ चेंजेज या बाकी सारी चीज़ें। पीसीपी शेड्यूल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका पीसीपी शेड्यूल किस किस डेट में कब कब कैसे है यहाँ पर। तो इनके हिसाब से जो इनका सेशन था उनके हिसाब से ये पीसीपी कैलेंडर के हिसाब से डेट दे रहा है। बाकी मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप जो है अपना स्टडी सेंटर ही कांटेक्ट करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे यहाँ Study Material में आप study material, sample question paper है ना, बुक प्राइस लिस्ट, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पर ट्रैक कर सकते हैं कि आपका बुक कहाँ पहुँचा है। ट्यूटर मार्क असाइनमेंट में देखिए यहाँ पर जो है ये जो आपको ट्यूटर मार्क असाइनमेंट दिख रहा है ना, यहाँ पर टीएमए स्टेटस से लेकर upload TMA, download TMA. तो सबसे पहले तो हम देखिए अगर हमें टीएमए डाउनलोड करना होगा, जैसे लिखा you are not allowed to perform this action, क्योंकि ऑलरेडी ये पहले से कर चुके हैं, पर आप में ऐसा नहीं दिखाएगा, पहली बार है तो आपको दिखाएगा, फ्रेशर्स को दिखाता, ऑन डिमांड वालों का नहीं। अपलोड टीएमए में भी देखिए इनको मना कर देगा जो भी चीज़ें रहेगी। टीएमए स्टेटस में देखिए ऑलरेडी इनके मार्क्स मिल चुके हैं, जैसे हिंदी में 19 मिल चुका है, इंग्लिश में 20, तो ऑलरेडी ये पहले से नंबर ले चुके हैं, तो इसलिए इनका जो है इस तरह से दिखा रहा है। बिल्कुल बैक हो गए, फिर से डैशबोर्ड पे चले जाएंगे और डैशबोर्ड में जाने के बाद हम एकदम नीचे आ जाएंगे जो हम देख रहे थे यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिए एक और ऑप्शन मिलता है लिंक डिजी लॉकर का। अब लिंक डिजी लॉकर का जो यहाँ ऑप्शन मिलता है यहाँ पर ये वाला, इसको हम क्लिक करके देखते हैं, क्योंकि यहाँ डिजी लॉकर में आपके जो।
जो भी मार्कशीट होता है और जो पासिंग सर्टिफिकेट होता है यहाँ पर आ जाता है यहाँ पे। तो इस तरीके से जाते हैं तो आपको यहाँ पर क्या करना होता है, पहले साइन इन करना होता है। देखिए देखिए डिजी लॉकर पे बहुत सारे बच्चों को ऐसा होता है ना कि वो करते नहीं है, तो उनके यहाँ ना लिंक करना होता है। क्या कहते हैं डिजी लॉकर पे आया नहीं, पर लिंक तो कीजिए आप। देखिए आप क्या आपने डिजी लॉकर पे कभी लिंक किया है? भाई जो व्यक्ति लिंक करेगा तभी तो डिजी लॉकर पे आएगा। देखिए साइन इन या साइन अप, साइन अप पे जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो साइन अप पे गए तो फुल नेम डालिए, creating account in fast and easy, इसको आप बना सकते हैं। और ये सारे चीज़ें आपको डिजी लॉकर पे अपडेट हो जाएगा और इसकी पूरी वैल्यू होती है, यानी कि अगर वहाँ न्यूडास आपको नहीं मिलता है तो आप यहाँ से ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम बैक हो जाते हैं अपने यहाँ पे। इसके अलावा मोबाइल ऐप पे आज़ादी का अमृत महोत्सव टाइप का इसका छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। वर्चुअल टेक्निक ओपन स्कूल इसको छोड़ दीजिए। सोशल मीडिया लिंक आप देखना है तो देखिए, वरना कोई बात नहीं है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलती है। इसके अलावा आप चाहें तो ये नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं, जो नोटिफिकेशन अगर कुछ देगा तो नहीं है। ADMISSION का देखते हैं तो ADMISSION की यही सारी चीज़ें आपको दिखा रहा है, ठीक है। तो भाई ये सारी चीज़ें हमने आपको दिखाई, जो भी चीज़ें आपको यहाँ पर डिटेल वगैरह था। उम्मीद करते हैं कि यहाँ से आप अपने सारी चीज़ों को देख पाएंगे, समझ पाएंगे। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमें फॉलो करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आता है हमारे दिए गए WhatsApp नंबर 9643480201 पे Contact करें, जहां आपको मिलती है फ्री काउंसलिंग, प्रॉपर गाइडेंस और सही गाइडलाइन। तो इसी के साथ आज इस सेशन को हम बाइंड अप करेंगे। Thank you so much, wish you all the best.